हेलो एवरीवन, दृष्टि के टीचिंग एग्जाम यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम यहाँ भूगोल विषय की नेट जेआरएफ के सिलेबस के अंतर्गत जो हमारा भूगोल का पाठ्यक्रम है, उस पाठ्यक्रम के आधार पर हमने एक खास सीरीज की शुरुआत की थी। यह सीरीज क्या है? यह सीरीज जुड़ी हुई है इस पूरे पाठ्यक्रम में उन खास टॉपिक से जो आपकी परीक्षा की तैयारी के लिहाज से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। यानी यहाँ पर हम Geography कंसेप्ट टॉक के अंतर्गत पूरे पाठ्यक्रम में कुछ खास टॉपिक को चुनते हैं और उन टॉपिक्स के कंसेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं। क्यों? क्योंकि जब भी आप नेट जेआरएफ के एग्जाम देने जाते हैं तो आप एग्जाम के ड्यूरेशन में एग्जाम को देते हुए ये ज़रूर फील करते होंगे कि आपको उसके अलावा भी कुछ तथ्य पता होने चाहिए, ठीक है? क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि यदि कुछ शब्द आता है स्मॉग, तो वह किससे मिलकर बना है, उसमें कौन-कौन सी चीजें शामिल हैं। हमने देखा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कशन में कि कई बार इस तरीके से भी प्रश्न फ्रेम किया जाता है जिसमें आप ऑप्शन को भी देखकर देख सकते हैं कि एलिमिनेट किया जा सकता है और सही आंसर चूज किया जा सकता है। ऐसा कब किया जाता है? जब आपको उन ऑप्शन के बारे में भी पता हो, हो। यदि आपको चारों ऑप्शन में से पता हो कि निम्नलिखित में से तीन ऑप्शन है जो हमारे प्रश्न का या पूछे गए प्रश्न से मैच नहीं करते हैं, तो आप उन्हें हटा सकते हैं, एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए जरूरी क्या है कि आपको आपके पाठ्यक्रम की ठीक से तैयारी हो, आपके सिलेबस में जो चीजें मेंशन है उन सभी टॉपिक्स के बारे में आपको पता हो, उनके कंसेप्ट के बारे में आपको पता हो, ताकि प्रश्न में जो भी चीज पूछी जा रही है आप उसे सही तरीके से समझ पाए। तो पहली जरूरत, पहली जरूरी बात क्या है, वह यह है कि हमारे पाठ्यक्रम के कुछ खास जो टॉपिक हैं जिनसे प्रीवियस ईयर्स में प्रश्न पूछे गए हैं या भविष्य में ऐसे प्रश्न पूछे जाने की संभावनाएं हैं, हम उन्हें समझ लें, हम उन्हें जान लें, उनके बारे में डिटेल से चर्चा कर लें। तो Geography कंसेप्ट टॉक के अंतर्गत इन्हीं खास टॉपिक पर हम चर्चा करते हैं। हमने जो पृथ्वी की भूपर्पटी है, पृथ्वी पर जो पृष्ठ मौजूद है, उस पर स्थित स्थलाकृतियों के बारे में चर्चा की है, जिनमें हमने पर्वत, पठार, मैदान, झील, बहुत सारी चीजों पर डिटेल से डिस्कस करने की कोशिश की है। और हमारा जो यह पूरा क्रम है पर्वत, पठार, मैदान के बाद अभी जो हम जिस पर चर्चा करने वाले हैं वह है झील यानी लेक। तो आज के वीडियो में हम मुख्यतः झील के बारे में चर्चा करेंगे कि आखिर झील या लेक होती क्या है, किस प्रकार की स्थलाकृति है, यह कैसे निर्मित होती है और जो पूरे वैश्विक या कहें पूरे विश्व में जो हमारे पास वर्ल्ड मैप मौजूद है उसमें कितने प्रकार की, कहाँ-कहाँ और कैसी झीलें पाई जाती हैं। यदि हम बात करें टिकी-, टिटिकाका की तो यह किस प्रकार की झीलें, यदि हम बात कर रहे हैं भारत में ही बहुत सारी झील क्योंकि मौजूद हैं, है ना, तो हम इनके बारे में भी जानेंगे कि आखिर ये कौन सी या किस प्रकार की झीलें हैं।
आप ये कब बता पाएंगे कि ये किस प्रकार की झील है? जब आपको आपके भारत के बारे में, या आप कहें कि भारत में पता हो कि भारत का जो पूरा भूगर्भिक इतिहास है वह क्या रहा हो, तो आपको भूगर्भिक इतिहास के बारे में भी पता होना चाहिए, जो भी भूगोल है उससे जुड़ा हुआ उसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए। ठीक है, यदि आपको वह पता है तो फिर आप झील इनके पैटर्न के हिसाब से समझ पाएंगे कि यह किस प्रकार की झील है। इसके लिए जरूरी क्या है कि आपको झीलों के प्रकार के बारे में भी पता होना चाहिए। तो आज का वीडियो मुख्यतः केंद्रित है झीलों पर कि झील क्या है और झील के प्रकार कौन-कौन से हैं, और अंत में हम कुछ खास झीलों के बारे में चर्चा करेंगे। इसलिए चर्चा करेंगे क्योंकि हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में देखा है ध्यान से कि कुछ ऐसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं जिनमें एक तरफ आपको झील दी हुई दी हुई हो, क्योंकि प्रश्नों में देखा है कि ऐसा पैटर्न है, ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, और सामने आपको दिया होगा लोकेशन कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर ये झीलें स्थित हैं, और आपसे पूछ लिया जाएगा कि निम्नलिखित में से सही कौन सा है, सही जोड़ी का मिलान करिए, और ऐसे प्रश्न पूछे भी जाते हैं नेट जेआरएफ के एग्जाम में। ठीक है, तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि आखिर झील क्या है। झील यानी लेक है ना। तो सबसे पहले ये भी तो पता होना चाहिए कि आखिर लेक क्या कहलाती हैं, या आप किस प्रकार की स्थलाकृति को कहेंगे कि यह झील है। तो ध्यान रखिए हमेशा एक बात झीलों के बारे में कि झील जो हमारी भूगर्भिक सतह है या हमारे पास जो समतल सतह मौजूद है, यह इस समतल सतह से गहरे हिस्से में स्थित है, यानी इस भूतल के गहरे भाग में स्थित होगी। क्या होगी? झील। तो झील के बारे में आप सामान्य शब्दों में क्या कह सकते हैं कि भूतल पर गहरे व विस्तृत गड्ढे, भूतल पर गहरे व विस्तृत गड्ढे, जिनमें क्या भरा होना चाहिए, जरूरी क्या है कि जिनमें पानी होना चाहिए, जिसमें जल आवश्यक है, यानी उसमें जल भरा हो। तो आप इसकी डेफिनेशन में क्या कह सकते हैं? आप इस, इसकी डेफिनेशन में कह सकते हैं कि भूतल पर गहरे और विस्तृत गड्ढे जो जल से भरे हों, विस्तृत गड्ढे जो किससे, जो जल से भरे हों, ठीक है, जो जल से भरे हों वही झील कहलाती है, वही लेक कहलाती है। यानी यहाँ पर जरूरी क्या है कि जो स्थलखंड हमारे पास मौजूद है, इस स्थलखंड में जरूरी क्या है कि इसका जो ये गहरा भाग है यहाँ पर जल भरा होना चाहिए। यहाँ पर क्या भरा होना चाहिए? जल भरा होना चाहिए। यानी स्थलखंड के आंतरिक भागों में स्थित जो जल वाला भाग है वही झील कहलाता है। तो स्थल के या स्थलखंड के ये जो हमारे पास भूतल मौजूद है, तो ध्यान रखें स्थलखंड के आंतरिक भागों में स्थित कौन सा हिस्सा जो जल से पूर्ण हो, या जल से भरा हुआ हो, तो स्थल खंडों के आंतरिक भागों में जलपूर्ण गर्त को झील कहते हैं। जलपूर्ण गर्त को झील कहते हैं। Geography में एक शब्द है इसके लिए, गर्त। तो कौन सा? जलपूर्ण गर्त। कहां पर? स्थल खंड के आंतरिक भागों में जलपूर्ण गर्त को झील कहते हैं। तो इसके लिए आप डेफिनेशन याद रखिएगा, क्या? स्थल खंड के आंतरिक भागों में, स्थल खंड के आंतरिक भागों में या आंतरिक भाग में जलपूर्ण गर्त को झील कहा जाता है या यही झील कहलाता है। और झील के बारे में खास बात ध्यान रखिएगा कि झील बनती है, झील विकसित होती है और समय-समय पर निक्षेप की वजह से ये झीलें भर जाती हैं और दलदल भूमि में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो ध्यान रखिएगा झील क्या होती है, यानी एक इसकी प्रक्रिया है। झील, झील के बारे में ध्यान रखें कि झील का निर्माण होता है, यानी झील बनती है, झील का निर्माण होता है, झील विकसित होती है, यानी झील अपनी परिपक्व अवस्था में आती है, झील विकसित होती है, झील विकसित होती है और अंततः, या आप कह सकते हैं कि इसकी, इसका अगला क्रम क्या होगा कि झील में निक्षेपण आ जाता है। हमने पढ़ा था ना अपरदन के फलस्वरूप विभिन्न माध्यमों से, वायु, हिमानी, पवन के माध्यम से, जल के माध्यम से बहुत सारे अवसाद एक स्थान से दूसरे स्थान में स्थानांतरित होते हैं और अवसादों के स्थानांतरण के बाद जहां पर ये अवसाद जाकर इकट्ठे हो जाते हैं और एक नई स्थलाकृति का निर्माण होता है। किसके माध्यम से होता है? निक्षेपण के माध्यम से होता है। तो अपरदन के बाद निक्षेपण की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। तो ध्यान रखें कि जब आप झीलों के बारे में बात करें, मतलब झील बनती है, विकसित होती हैं तथा धीरे-धीरे निक्षेपित पदार्थों से भरकर क्या बन जाती हैं, धीरे-धीरे निक्षेपित पदार्थों से भरकर, निक्षेपित पदार्थों से भर, भरकर, पदार्थों से भरकर दलदल में कन्वर्ट हो जाती हैं या दलदली भूमि में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो ध्यान रखिएगा, पदार्थों से भरकर, भरकर क्या हो जाती हैं, दलदल बन जाती हैं। यानी हमने झीलों के बारे में इतनी सारी बातें जान ली, तो आप इसका क्या मतलब निकाल सकते हैं? झीलें बनती हैं, झीलें विकसित होती हैं, झीलें जो निक्षेपित पदार्थ हैं उनसे भरकर दलदल में कन्वर्ट हो जाती हैं। यानी इसका मतलब क्या निकाला जाए, आप सार में क्या कह सकते हैं कि झील परिवर्तनशील होती हैं। यानी झीलें क्या होती हैं, झीलें परिवर्तनशील शील होती हैं। तो झीलों की विशेषताओं में से आप शामिल कर लीजिए और आप इसे लिख सकते हैं कि झीलें परिवर्तनशील होती हैं, परिवर्तनशील होती हैं। अब परिवर्तनशील होती हैं तो ये तो इसके लिए खास बात हो गई झीलों के लिए, है ना। तो आप इसे किसमें शामिल करेंगे? इसे आप झीलों की प्रॉपर्टीज में शामिल करेंगे। आप इसे झीलों की विशेषताओं में शामिल करेंगे, क्योंकि झील क्या होती हैं? परिवर्तनशील होती हैं। एक और बात ध्यान रखिएगा झीलों के संदर्भ में कि कुछ झीलें क्या होती हैं? पर्वत पठारों की, की मतलब बहुत ऊंचे ऊंचे पर्वत होते हैं, बहुत ऊंचे पठार होते हैं, तो कुछ झीलें बहुत ऊंचाई पर पर्वत पठारों पर स्थित होती हैं और कुछ झीलें नीचे स्थित होती हैं। यानी आप इसे क्या कह सकते हैं कि कुछ झीलें पर्वत पठारों पर हजारों किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित होती हैं और कुछ झीलें सागर तल से नीचे स्थित होती हैं। तो ध्यान रखिएगा, ये भी इसकी विशेषताओं में शामिल हो जाएगा कि कुछ झीलें पर्वत पठारों पर्वत पठारों पर हजारों किलोमीटर हजारों किलोमीटर ऊपर या ऊंचाई पर स्थित होती हैं, ठीक है। और कुछ झीलें सम, माफ कीजिएगा, कुछ झीलें समुद्र तल से या समुद्र तल के आसपास भी स्थित होती हैं। तो इसके लिए आप लिख सकते हैं कि कुछ झीलें पर्वत, बहुत ऊंचे ऊंचे पर्वत पठारों पर हजारों किलोमीटर ऊंचाई पर स्थित होती हैं और कुछ झीलें समुद्र तल से नीचे स्थित होती हैं, ठीक है, समुद्र तल से नीचे स्थित होती हैं। ये भी ध्यान रखिएगा किसमें शामिल हो जाएगा, ये भी इसकी विशेषताओं में शामिल हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं और झीलों की कुछ खास विशेषताओं में चीजों को यदि हम ऐड करते हुए आगे चलें और झीलों के बारे में ही कुछ खास बातों को इसमें शामिल कर लें तो ध्यान रखिएगा कि आपने देखा कि कुछ झीलें पर्वत पठारों पर है, कुछ समुद्र तल से नीचे है। यानी आप क्या कह सकते हैं कि कुछ झीलें क्या होती हैं, बहुत गहराई में स्थित होती हैं और कुछ झीलें उथली होती हैं। तो आप इसे क्या कह सकते हैं, कुछ झीलें गहरी होती हैं, कुछ झीलें गहरी होती हैं और कुछ और कुछ उथली होती हैं, है ना। क्या कह सकते हैं, कुछ उथली होती हैं। तो आपने झीलों के बारे में कितनी विशेषताओं को शामिल कर लिया, अब इसमें चार विशेषताओं को आपने शामिल कर लिया। यदि आप इसे एक ही माने तो तीन विशेषताएं इसके अंतर्गत आ जाती हैं, ठीक है, क्योंकि कुछ झीलें झीलें गहराई में स्थित होती हैं और कुछ झीलें क्या होती हैं, उथली होती हैं, यानी ऊपर की जो सतह है हमारे इसके आसपास ही पाई जाती हैं। और ध्यान रखिएगा एक खास बात यह कि कुछ झीलें मौसमी झीलें कहलाती हैं। कौन सी झीलें?
मौसमी झीलें कहलाती हैं। अब ये मौसमी झीलें कौन सी झीलें हैं? तो मौसमी झीलें वे झीलें हैं जो गर्मी के मौसम में सूख जाती हैं, यानी इनका जल क्या हो जाता है, गर्मी के मौसम में सूख जाता है। तो इस प्रकार की झीलों को मौसमी झीलें कहा जाता है। तो ये हमने देखा क्या झीलों की खास विशेषताओं के संदर्भ में कौन-कौन सी चीजें शामिल की जा सकती हैं या झीलों की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं। ठीक है, अब बात करते हैं हम झीलों के प्रकारों के बारे में, या बात कर लेते हैं झीलों के वर्गीकरण के बारे में। तो आप इसे एक नई हेडिंग दे सकते हैं, झीलों का वर्गीकरण। आखिर वर्गीकरण यानी कितने प्रकार का, कैसा, किस प्रकार से आप झीलों को वर्गीकृत कर सकते हैं, किन आधारों पर आप इन्हें डिवाइड कर सकते हैं। तो झीलों का वर्गीकरण है क्या यह झीलों का वर्गीकरण? तो आपको यहाँ देखना है कि झीलों को कितने प्रकारों से डिवाइड किया जा सकता है। तो झीलों के वर्गीकरण में ध्यान रखिएगा, झीलें पांच प्रकार से डिवाइड की जा सकती हैं। अब ये पांच प्रकार कौन-कौन से हैं, हम इन्हें यहाँ पर क्रम से लिख लेते हैं। तो झीलों के पांच प्रकार कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से प्रकार के आधार, किन किस तरीके से आप झीलों को डिवाइड कर सकते हैं। पहला प्रकार है भूसंचलन के आधार पर। भू संचलन के आधार पर या भूसंचलन से निर्मित झीलें, भूसंचलन से निर्मित झीलें, भूसंचलन से निर्मित झीलें यानी भूगर्भिक घटनाओं के माध्यम से, भूगर्भिक हलचल के माध्यम से जब भूपर्पटी पर झीलों का निर्माण हो या जो स्थलखंड है उनके भीतर गहरा भू जो गर्त है वह बन जाए, जलपूर्ण गर्त बन जाए, तो उस तरीके से निर्मित झील को क्या कहते हैं, भूसंचलन से निर्मित झीलें। यानी वे झीलें जो भूगर्भिक या भू, भूमि के अंदर या पृथ्वी की आंतरिक गतिविधियों के माध्यम से जो हलचल उत्पन्न होती है, आंतरिक बलों के माध्यम से जो हलचल उत्पन्न होती है, इसके माध्यम से जो स्थलखंड पर जलपूर्ण गर्त बनते हैं, तो इस प्रकार की झीलों को भूसंचलन से निर्मित झीलें कहते हैं। और भूसंचलन से निर्मित झीलें भी दरअसल तीन प्रकार की होती हैं, ठीक है, जिनमें अभिनतीय झीलें शामिल हो जाती हैं, झुकी हुई, तो जिसका एग्जाम्पल आप ध्यान रखें जिनेवा झील। जो जिनेवा झील है वह अभिनतीय झील की का बेस्ट एग्जाम्पल है। और ये ध्यान रखिए, चूंकि हमने क्या कहा, भूसंचलन से निर्मित झीलें कितने प्रकार की हैं, तीन प्रकार की। कौन कौन सी? अभिनतीय, झुकी हुई, नतीय, उसी से आप समझ सकते हैं अभिनतीय झील। और कुछ झीलें हैं जो किसके माध्यम से भूसंचलन हुआ, भूसंचलन गतिविधि हुई। हमने भू पर, हमने प्लेट टेक्टोनिक पढ़ा है तो हमने उसमें समझा है कि भूसंचलन से निर्मित कौन-कौन सी गतिविधियां होती हैं। तो भूसंचलन के माध्यम से दरार भी हो पड़ सकती है और दरार के माध्यम से क्या होगा, घाटी का निर्माण होगा। तो मान लीजिए कि दरार घाटी से निर्मित झील या दरार घाटी झील। तो भूसंचलन के माध्यम से अभिनतीय झील का निर्माण होता है, दरार घाटी झील का निर्माण होता है और नवस्थल झील का निर्माण होता है, क्योंकि भूसंचलन से नवस्थलों का भी निर्माण होता है। तो नवस्थल झील का यदि आप बेस्ट एग्जाम्पल खोजिएगा तो ध्यान रखिएगा जो कैस्पियन सागर है ना, जिसे हम अभी कैस्पियन सागर के तौर पर जानते हैं, सागर के नाम से जानते हैं, दरअसल वह एक प्रकार की झील है। और किस प्रकार से निर्मित? भूसंचलन से निर्मित एक नवस्थल झील है कैस्पियन सागर। तो ध्यान रखें कैस्पियन सागर इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, नव कैस्पियन सागर किसका? नवस्थल झील का। और जब भी दरार घाटी झील की बात आती है तो ध्यान रखिएगा, जिस हम बैकाल लेक की बात करते हैं, मृत सागर की बात करते हैं, ये दरार घाटी झील है। तो मृत सागर या आप जो बैकाल लेक की बात करते हैं, यह भी दरार घाटी झील है। इस प्रकार से हमने समझा भूसंचलन से निर्मित झील। अब दूसरा प्रकार कौन सा है झीलों का? तो ये तो हमने क्या देखा कि भूमि के अंदर जो गतिविधियां हुई, भूगर्भिक गतिविधियां हुई, उनके माध्यम से भूसंचलन से निर्मित झीलों को देखा जाता है। हिमानीकृत झील जो हमारा दूसरा प्रकार है वह है हिमानीकृत झील। अब यह हिमानीकृत झील क्या है? हिमानीकृत झील यानी जो ऊपर जहां पर बर्फ जमी हो, तो बर्फ की जो हमारे पास स्थलखंड या स्थलाकृतियां मौजूद हैं, वहां पर उसके पिघलने के माध्यम से या उन स्थलखंडों के आसपास जिस प्रकार के, या ध्यान रखिएगा हिम क्षेत्रों की बात की जाती है, जब भी हमने हिमानी शब्द इस्तेमाल किया यानी हिम क्षेत्रों की बात की जा रही है, तो हिमानीकृत झील यानी हिम क्षेत्रों में स्थित जो निर्मित झीलें हैं उन्हें हिमानीकृत झीलें कहते हैं। तो ध्यान रखें कहाँ की बात कर रहे हैं हम, हिम क्षेत्रों के। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल है फिनलैंड की झीलें। फिनलैंड की झीलें की झीलें हिम हिमानीकृत झीलों का बेस्ट एग्जाम्पल है। ठीक है, अब तीसरा प्रकार कौन सा है झीलों का? हमने देख लिया भूसंचलन के माध्यम से झीलों का निर्माण होता है, हमने देख लिया हिमानी के माध्यम से क्या हिमानीकृत झीलों का निर्माण होता है। अब है ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित झीलें। क्यों? क्योंकि ज्वालामुखी की क्रिया के माध्यम से भी झीलों का निर्माण होता है। तो ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित झीलें, लावा बाहर निकलता है, वहां पर भी एक स्थान जहां पर खड्ड बन जाए और फिर जलवाष्प के माध्यम से जल भर जाए, इस प्रकार से जैसे जो आसपास क्षेत्र में ऐसे जलपूर्ण गर्त का निर्माण होगा, वहां पर लावा के निकलने के बाद, ठंडा होने के बहुत समय बाद, तो इस प्रकार की झीलों को हम क्या कहेंगे? ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित झील। और जो ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित झील है, इनके भी कई प्रकार देखे गए हैं। जैसे विवर्तनिकी, तो हमने जो विवर्तनिकी या टेक्टोनिक्स शब्द इस्तेमाल किया था उसके माध्यम से प्लेटों के टकराने से ज्वालामुखी क्रिया उत्पन्न होती है, तो आप जिस प्रकार की झीलों का निर्माण होता है उन्हें कहते हैं विवर्तनिकी झीलें। तो ज्वालामुखी क्रिया से या ज्वालामुखी क्रिया कितने माध्यम से हो रही है, किस किस तरीके से हो रही है, इस माध्यम से इस प्रकार से निर्मित झीलों को ही क्या कहा गया है, ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित झील। तो हमने बात की कि यदि मान लीजिए दो प्लेटें टकरा रही हैं, दोनों प्लेटों के टकराने के बाद जो विवर्तनिकी क्रिया उत्पन्न हुई उसके माध्यम से ज्वालामुखी क्रिया हुई, उसके बाद जो झील निर्मित हुई उसे कहते हैं विवर्तनिकी झील। ठीक इसी तरीके से क्रेटर के बारे में आपने सुना होगा, तो क्रेटर के माध्यम से जब झील का निर्माण होता है उसे भी ज्वालामुखी क्रिया के अंतर्गत शामिल किया जाता है। और ठीक ऐसे ही जो लावा क्षेत्र की झील है, जहां लावा बहता है, फिर उसके बाद मान लीजिए एक छोटा सा जलनुमा या आप कह सकते हैं जलपूर्णिमा गर, आपको गर्त देखने को मिले, तब जिस प्रकार की झीलों का निर्माण होगा उन्हें लावाकृत झीलें कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा जो ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित झीलें हैं वो भी अपने आप में अलग अलग प्रकारों में डिवाइड है। यदि विवर्तनिकी के बारे में पूछा जाए कि विवर्तनिकी के द्वारा किस प्रकार की झील का निर्माण हुआ है, तो ध्यान रखिएगा टाना झील इसका एग्जाम्पल है। यानी विवर्तनिकी के द्वारा किस प्रकार का झील, किस प्रकार की झील का निर्माण हुआ है, टाना झील का। तो ध्यान रखें क्या, विवर्तनिकी, विवर्तनिकी के द्वारा ज्वालामुखी प्रक्रिया के माध्यम से टाना झील का निर्माण हुआ है। यदि पूछा जाए क्रेटर के द्वारा कि क्रेटर के माध्यम से किस प्रकार की ज्वालामुखी झील का निर्माण हुआ है, तो लोनार झील इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, क्या, लोनार झील। तो आपने देखा विवर्तनिकी, आपने देखा क्रेटर। अगर लावा के माध्यम से पूछा जाए कि ज्वालामुखी क्रिया के अंतर्गत ही लावा के माध्यम से किस प्रकार की झीलों का निर्माण हुआ है, तो दक्कन के क्षेत्र में स्थित झील इसका एग्जाम्पल है। ठीक है, तो ये हो गया क्या, ज्वालामुखी क्रिया के माध्यम से निर्मित झील। और झीलों में ध्यान रखिएगा नदियों के द्वारा भी झीलों का निर्माण होता है। तो अगला प्रकार क्या है, नदियों द्वारा निर्मित झीलें। नदियों द्वारा निर्मित झीलें, क्योंकि नदियां भी तो आप देखते हैं कि झीलों का निर्माण करती हैं, क्योंकि नदी का जल एक स्थान से दूसरे स्थान पर जब बहता है तो थोड़ा सा जलनुमा कई जगह पर आपने देखा होगा कि जलपूर्ण गर्त का निर्माण करते हुए आगे बढ़ती है, या आप देखें अपना रास्ता चेंज कर लेती है, अलग अलग रास्तों में नदियां बहती हैं, उसमें बीच में कहीं झील का निर्माण हो जाता है। तो नदियों के माध्यम से भी दो तीन प्रकार की झीलों का निर्माण होता है। जैसे आपने सुना होगा प्रतापी प्रताप <clears throat> माफ कीजिएगा, प्रपाती झीलें, जो हमने जलप्रपात शब्द सुना है ना, जलप्रपात। जलप्रपात आपने देखा होगा, अगर आप नीचे से खड़े होकर देखते हैं कि जलप्रपात नीचे की ओर गिर रहा है तो आपने देखा होगा जिसमें जल ऊंचाई से नीचे की ओर गिरता है, इन्हें हम जलप्रपात कहते हैं। इस प्रकार की यदि झीलों का निर्माण होता है तो उन्हें क्या कहते हैं? प्रपाती झीलें। ये किसके अंतर्गत आएंगी? नदियों द्वारा निर्मित झीलों के अंतर्गत आएंगी। और इसके बाद आता है नदियों द्वारा ही डेल्टाई झीलें। डेल्टाई झीलों का भी निर्माण होता है। ये किसके अंतर्गत आएंगी? ध्यान रखिएगा, नदियों द्वारा निर्मित झीलों के अंतर्गत। और नदियों के द्वारा ही एक अन्य प्रकार की झील का निर्माण होता है, इसे हम कहते हैं गोखुर झील। क्यों इसे गोखुर झील कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर जो झील का निर्माण होता है उसमें जो आप कह सकते हैं गाय का जो खुर हो, जो उसका पैर हो, उसकी नुमा आकृति दिखाई देती है कुछ इस प्रकार से। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल है कौन सी झील, कमेंट सेक्शन में बताइए। राज्य में बताती हूँ, बिहार में स्थित है। गोखुर झील का बेस्ट एग्जाम्पल है, कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आप कौन सी है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रपाती झील के बारे में। तो वॉशिंगटन झील इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। वॉशिंगटन झील, वैसे तो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो जलप्रपात के माध्यम से बनती है, तो ध्यान रखिएगा वॉशिंगटन झील। तो गोखुर झील के बारे में बताइए कहाँ पर है? गोखुर झील है बिहार में। कि डेल्टाई झील कौन सी है? तो ध्यान रखिएगा जो कोलेरू झील है वे डेल्ट डेल्टाई का बेस्ट एग्जाम्पल है कोलेरू। ठीक, चलिए नदियों से निर्मित झीलों के बाद जो अगली झील है वह है पवन द्वारा निर्मित झील। ध्यान रखें, पवन द्वारा निर्मित झील। अब पवन द्वारा निर्मित झील कौन सी झील है? तो यानी हवा के माध्यम से, वायु के माध्यम से स्थलाकृतियों में आप, आपने देखा होगा अपरदन होती है। अपरदन के बाद फिर जब एक निक्षेपण के बाद आप देखते हैं आगे की ओर बढ़ते जाते हैं, ऐसा कोई स्थलखंड बने जो कुछ इस तरीके से निर्मित हो और फिर यहाँ पर अंततः क्या हो, जल भर जाए, है ना। तो जलपूर्ण गर्त का यदि निर्माण हो तो इस प्रकार से निर्मित झीलों को क्या कहते हैं? पवन द्वारा निर्मित झील। ध्यान रखिएगा, पवन द्वारा निर्मित झील का एग्जाम्पल है प्लाया झील। और अगर आप इसे देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि कुछ दरदरी भूमि है, दरार पड़ी हुई है इस भूमि में, और यहाँ पर जल भी भरा हुआ होता है। ठीक है, तो सूख भी जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो इसी प्रकार से कह दिया जाता है कि ये मौसमी झीलें हैं। क्यों? क्योंकि गर्मी के मौसम में सूख गई। और आपने अभी झीलों के जो एग्जाम्पल देखे उनमें से कई ऐसी झीलें हैं जो वाकई में सूख भी गई हैं। ठीक है, तो आप ध्यान रखिएगा, चूंकि हमें एग्जाम्पल पढ़ना था, हमें ये पढ़ना था कि क्या-क्या चीजें शामिल हैं इसके अंतर्गत, इसलिए हमने इन्हें यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर देखा है। अब मुख्य बात यह है कि प्रमुख झीलें कौन-कौन सी हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए। यदि हो सकता है सही जोड़ी में आपसे पूछ लिया जाए कि प्रमुख झीलें कौन-कौन सी हैं, तो प्रमुख झीलों के बारे में जान लीजिए। कुछ झीलों के नाम हम लिखवा देते हैं।
और आप इन्हें नोट कर सकते हैं और इन झीलों की लोकेशन भी। तो ध्यान रखिएगा, Great Bear Lake, Great Bear झील या लेक, आप इसे दूसरे कलर से लिख लें, ग्रेट बियर लेक कहां पर है ये? कनाडा। लोकेशन ध्यान रखिएगा क्योंकि हो सकता है सही जोड़ी में आपसे लोकेशन पूछ लिया जाए, ठीक है। और ग्रेट बियर लेक अपने आप में महत्वपूर्ण लेक है क्योंकि ये कहाँ पर स्थित है? यह कनाडा में स्थित है। और इसके बारे में खास बात यह कि यह मीठे पानी की झील है, ठीक है। तो ग्रेट बियर लेक के बाद ध्यान रखिएगा Great Slave Lake, Great Slave Lake या झील। अब यह कहां पर स्थित है? तो ध्यान रखिएगा इसकी लोकेशन भी है कनाडा में, यानी ग्रेट स्लेव, स्लेव लेक कहां पर है? यह भी कनाडा में स्थित है। और इसके बारे में भी खास बात क्या है कि यह भी मीठे पानी की झील है। तो इसकी लोकेशन ध्यान रखें कहां पर है? कनाडा। और ये दोनों क्या है? मीठे पानी की झील है। ध्यान रखें कनाडा की जब भी बात आएगी तो कनाडा झीलों से रिच है, यानी यहाँ पर झीलें पाई जाती हैं। ध्यान रखें अगली झील है अथाबास्का झील। क्या है? अथाबास्का। यह कहां पर है? अथाबास्का प्रमुख झील है, यह भी कनाडा में स्थित है। और अथाबास्का झील के बारे में खास बात कि यह भी मीठे पानी की झील है। कहां पर है? कनाडा में है और यह भी मीठे पानी की झील है। आपको इन सभी जितने भी Lakes लिखवाई जा रहे हैं उनको आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें क्योंकि आपको एक, एक साथ एक जगह ही सारी चीजें मिल जाएंगी। फिर आपने ग्रेट Lakes के बारे में सुना होगा, जो कितनी पांच Lakes का क्या है ग्रुप है, जिनमें पांच झीलें पाई जाती हैं। आपने उनके बारे में सुना ही होगा। क्यों सुना होगा? क्योंकि ये यूएसए और कनाडा की कहाँ पर स्थित है? बॉर्डर में स्थित है। चार Lakes तो हैं जो यूएसए कनाडा की बॉर्डर में स्थित है। ये टोटल पांच झीलों का समूह है जिन्हें ग्रेट Lakes के नाम से जाना जाता है, जिसमें शामिल है सुपीरियर, ह्यूरन, ऑन्टेरियो, इरी और मिशिगन। तो ध्यान रखिएगा इनके नाम भी है और क्रमशः इनको बॉर्डर में दिखाया भी गया है। तो आप इनके नाम भी याद रख सकते हैं, चाहे यदि तो मैं लिखवा देती हूँ सुपीरियर। इसलिए इन्हें याद रखना जरूरी है क्योंकि कई बार इससे प्रश्न फ्रेम किया गया है, तो ध्यान रखें सुपीरियर, ह्यूरन, आपने पांचों के नाम सुने भी होंगे, ठीक है।
तो ऑन्टारियो, एक दो तीन चार, इरी वॉशिंगटन, पांच, पांच Lakes हो गई। ध्यान रखिएगा ये कहाँ पर है, यूएसए और कनाडा की बॉर्डर बनाती हुई चलती है। इन्हें group, group of five lakes कहते हैं, या ध्यान रखें इन्हें क्या कहते हैं, ग्रेट Lakes, क्योंकि ये बड़ी झीलों के ग्रुप के रूप में जानी जाती है। इनके बारे में खास बात और ध्यान रखें कि जो मिशिगन है, हमने जो मिशिगन है, माफ कीजिएगा वॉशिंगटन नहीं, मिशिगन, मिशिगन यह क्या है, यह पूर्णतः मीठे पानी की झील है। ठीक, आगे बढ़ते हैं और खास झील का नाम आप ध्यान रखिएगा। आपने सुना होगा great salt lake, great salt lake क्यों इसे ग्रेट सॉल्ट कहते हैं? क्योंकि इसकी जो लवणता है वह काफी अधिक है, इस वजह से इसे ग्रेट सॉल्ट के नाम से जाना जाता है। तो ध्यान रखें, नाम है ग्रेट सॉल्ट लेक या झील। इसकी लवणता अधिक है, लगभग 220% बताई जाती है, तो ध्यान रखिएगा। अगर पूछा जाता है लोकेशन तो यूएसए इसकी लोकेशन, ठीक है, इसकी लोकेशन है। तो हमने प्रमुख झीलों के संदर्भ में चर्चा की जो कहाँ से जुड़ी हुई हैं, कनाडा से जुड़ी हुई हैं, यूएसए से जुड़ी हुई हैं। जो दरअसल जो है जो इलाका है कनाडा वाला, यूएसए वाला, ये महत्वपूर्ण है। किसे लेकर? Lakes को लेकर, झीलों को लेकर ये प्रमुख स्थान माने जाते हैं, तो इसलिए भी ये झीलें महत्वपूर्ण हो जाती हैं। हमने टिटिकाका लेक के बारे में भी चर्चा की थी। दरअसल वह पेरू और बोलीविया के तट पर स्थित है और काफी महत्वपूर्ण है। यदि आप साउथ अमेरिका की बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा लेक टिटिकाका या टिटिकाका लेक, टिटिकाका पेरू और बोलीविया, और बोलीविया, ये भी अपने आप में महत्वपूर्ण है, आपको इसे नोट करना है क्योंकि इंपॉर्टेंट है, कई बार चर्चा में बनी भी रहती है और प्रश्न भी इससे फ्रेम किए गए हैं। ठीक है, इसके अलावा आपने ओनेगा झील के बारे में जरूर सुना होगा। ओनेगा झील भी एक प्रकार की हिम, हिमानी झील है। ठीक है, ओनेगा झील दरअसल चूंकि हिमानी झील है, बहुत फेमस नहीं है, लेकिन फिर भी कई बार यह चर्चा में बनी रहती है, इसलिए आप इसे जरूर ध्यान रखें। वोल्टा झील अपने आप में इंपॉर्टेंट है क्योंकि वोल्टा झील कहाँ पर है, ध्यान रखिएगा अफ्रीका में। वोल्टा झील कहाँ पर है? यह है घाना, जो कि कहाँ की लोकेशन है, अफ्रीका की। इसलिए चूंकि अफ्रीका में है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। अफ्रीका वाला जो रीजन है वह झीलों के लिहाज से बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ बहुत अच्छी और इम्पोर्टेंट झीलें वहाँ पाई जाती हैं। इसलिए ध्यान रखिएगा कि जो अफ्रीका की जो झीलें हैं उनके नाम आपको पता होना चाहिए। भारत की बात करें तो ध्यान रखिएगा जो लोकटक झील है, हमने मणिपुर में उसके बारे में चर्चा भी की थी, तो लोकटक झील भारत की प्रमुख झील है, इसकी आपको लोकेशन पता होना चाहिए। लोकटक झील कहाँ पर है? मणिपुर।
ये कुछ झीलें हैं जिनके बारे में हमने चर्चा की। ये झीलें आपके लिए महत्वपूर्ण भी है और आपको पता होना चाहिए इनकी लोकेशन की कहाँ पर है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में कुछ खास टॉपिक के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।